Hello guys, welcome to BankIQ learn with dates में आपका स्वागत है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि लर्न विद डेट्स जो सीरीज हम चलाने इसका उद्देश्य क्या है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हर दिन के साथ कुछ ऐतिहासिक घटना घटना जुड़ी होती है। किसी फेमस पर्सनालिटी का जन्मदिन होता है या किसी फेमस पर्सनालिटी का निधन भी हुआ होता है। कुछ ऐसी चीज़ें जिनका गठन भी हुआ हुआ इसी समय समय इसी सेम दिन के अंदर। तो हम जितने भी करंट अफेयर से संबंधित जो बातें होंगी, जो तारीख के साथ हम याद रख सकें, उस उनको हम याद रखेंगे। इसी सीरीज़ का यही उद्देश्य है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं सीरीज़ को। मेरा नाम है मोहित सेतिया। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, आज के दिन ही 27 जुलाई 2015 को हमारे जो पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर ए पी जे कलाम का निधन हुआ था, वो मेघालय की राजधानी शिलोंग में आई I am में एक अपना लेक्चर डिलीवर करने के लिए जा रहे थे। वहाँ पे उनको कुछ समय ही हुआ था, तकरीबन चार से पाँच मिनट का था। उसके बाद में कार्डियक अरेस्ट का दर्द उठा था, फिर उनके उनकी मृत्यु हुई थी। मैं आपको डॉक्टर कलाम के बारे में कुछ बातें बताना चाहूँगा। उनका पूरा नाम डॉक्टर ए पी जे कलाम का पूरा नाम था अबुल पाकी जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम, उनका पूरा नाम था। हम सब जानते हैं doctor A P J Abdul Kalam को मिसाइल मैन के नाम से भी जाना जाता है। उनका कारण ये है कि वो ballistic missile and launch vehicle technology के विकास कार्य में उनका अहम योगदान रहा है। इसी के साथ ही अग्नि और पृथ्वी के मिसाइल परीक्षण में भी उनका काफ़ी योगदान रहा था। 2002 से लेकर 2007 तक उन्होंने भारत के राष्ट्रपति के तौर पे हमें जनता को सेवाएं प्रदान की हैं। उनको जनता का राष्ट्रपति भी कहा जाता है। मेडिकल के क्षेत्र में उनका एक खास एक अहम योगदान रहा है। जो हमारे कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर थे, डॉक्टर बी सोमा राजू के साथ मिलकर उन्होंने एक स्टंट का निर्माण किया, जो मार्केट में अवेलेबल जितने भी स्टंट थे उसका उसके कंपेयर में उसका प्राइस बहुत कम था। स्टंट के साथ ही उन्होंने एक कैलिपर का भी निर्माण किया था, उसका वजन और प्राइस मार्केट से बहुत कम थे। इसी के साथ ही हम दूसरी दूसरी घटना पर जाएंगे। आज के दिन ही सीआरपीएफ का गठन हुआ था। CRPF central reserve police force. मैं आपको बताना चाहूँगा, आज़ादी से पहले सीआरपीएफ का जो नाम था वो क्राउन रिप्रेजेंटेटिव पुलिस थी, जो 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस के दिन इसका गठन किया गया था ब्रिटिश अधिकारियों के द्वारा। बट आज़ादी के बाद जो हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, जो हमारे देश के पहले गृह मंत्री थे, उन्होंने इसको चेंज करके 28 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास में सीआरपीएफ का नाम दिया गया सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स। अब मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगा, सीआरपीएफ के जो इस टाइम पे करंटली जो प्रेजेंट में जो डायरेक्टर हैं, director general doctor A P Maheshwari हैं, आनंद प्रकाश माहेश्वरी, जो 1984 के आईपीएस ऑफिसर बैच के हैं, उत्तर प्रदेश कैडर से। आज के दिन ही अठारह सौ सत्तानवे में बाल गंगाधर तिलक को पहली बार गिरफ्तार किया गया था मुंबई से। उन्होंने केसरी समाचार पत्र में एक काफ़ी जोशीला लेख और शिवाजी राय के पर लेख लिखा था, जिसकी वजह से उन्हें गिरफ्तार किया गया। मैं आपको बता दूं, जैसे कि हम सब जानते हैं, बाल गंगाधर तिलक का जो नारा है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, इसे मैं लेकर ही रहूँगा। ब्रिटिश अधिकारी उन्हें भारतीय शांति के पिता कहते थे। 1907 में कांग्रेस के विभाजन के बाद नरम दल और गरम दल बने थे, जैसे हम जानते हैं।
तो बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय और बिपिन चंद्र पाल के साथ मिलकर इन्होंने गरम दल को चलाया था। इन तीनों को हम लाल बाल पाल के नाम से भी जानते हैं। आज के दिन ही 1994 में जसपाल राणा जो हमारे शूटर हैं, इन्होंने वर्ल्ड शूटिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल हासिल किया था। उन्नीस सौ चौरानवे में ही इन्होंने अर्जुन अवार्ड से भी नवाजा गया था। 2009 के लोकसभा इलेक्शन में ये राजनीति में खड़े हुए, इलेक्शंस में खड़े हुए थे, जिनमें विजय बहुगुणा से इन्होंने हार प्राप्त की थी 2009 के अंदर। आज की एक और ऐतिहासिक घटना, अमेरिका के जॉर्जिया में अटलांटा के अंदर एक बम ब्लास्ट हुआ था। उस समय पे वहाँ पे उन्नीस सौ छियानवे के अंदर ओलंपिक गेम्स चल रहे थे और इवनिंग के अंदर वहाँ पे जो रंगारंग कार्यक्रम होता है, लाइक क्लोजिंग प्रोग्राम्स उसमें होते हैं, तो वहाँ पे उसमें ब्लास्ट हुआ था। उस समय एक व्यक्ति की मृत्यु हुई थी, एक व्यक्ति की मृत्यु और हुई थी जिसकी वो हार्ट अटैक के रीज़न से हुई थी। अप्रोक्सीमेटली 111 के करीब लोग घायल हुए थे। सबसे आपको एक और बात, साहस की बात बताना चाहूँगा वहाँ की जनता की कि ब्लास्ट के अगले दिन भी खेल को कंटिन्यू रखा गया था। आज के दिन ही अमजद खान का निधन हुआ था 27 जुलाई उन्नीस सौ बानवे में, और उनका जन्म 12 नवंबर 1940 को हुआ था। अपने 20 साल के करियर में लगभग उन्होंने 130 फिल्में की थी। जो उनकी जो सबसे पहली मूवी थी नाज़नीन, उन्नीस सौ इक्यावन में शूट किए थे उन्होंने, एज ए थिएटर रोल किया था उसमें। उसके बाद में अब दिल्ली दूर नहीं उन्नीस सौ सत्तावन में शूट किया था। जो मेन फिल्म जिसकी वजह से हम उन्हें जानते हैं, उन्नीस सौ पचहत्तर में फिल्म आई थी शोले, जिसको हम गब्बर, जिनमें उन्होंने गब्बर का किरदार निभाया था और आज भी हम उनको उनके किरदार से जाने जाते हैं। मोस्टली इन्होंने अपने 20 साल के करियर में अपने नेगेटिव रोल्स निभाए, एज ए विलन रोल निभाया इन्होंने, बट इन्हें काफ़ी काफ़ी रोल इन्होंने पॉजिटिव भी निभाया, एक लाइक एज एक अच्छा रोल भी निभाया, जैसे याराना मूवी में इन्होंने एक अच्छा रोल निभाया था अमिताभ बच्चन के एक अच्छे मित्र के रूप में। गाइज कुछ क्वेश्चंस हैं आपकी स्क्रीन पर आ जाएंगे अभी, आपको उनको कमेंट बॉक्स पे टाइप करना है। तो जैसे ही क्वेश्चंस हैं ये आपको मैं बताने जा रहा हूँ। अब्दुल कलाम के नाम पर किस आइलैंड का नाम रखा गया था? 2002 के इलेक्शंस के अंदर जब डॉक्टर कलाम राष्ट्रपति बने थे, उन्होंने किस प्रत्याशी को हराया था? तीसरा क्वेश्चन है आपका, जो सीआरपीएफ के अंदर एक शौर्य दिवस मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? फोर्थ क्वेश्चन, बाल गंगाधर तिलक का बचपन का क्या नाम है? बाल गंगाधर तिलक को आधुनिक भारत का निर्माता किसने कहा था? आई होप आज आपने बहुत कुछ सीखा होगा। हम इस सीरीज़ को ऐसे ही कंटिन्यू रखेंगे। Stay tune, stay blessed, thank you.